नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी को पता है, जो आपके computer anudeshak bharti का जो पेपर हुआ था वो बहुत ही हार्ड आया था। इसी को लेकर आपके कोचिंग वालों ने अभी अभ्यर्थियों का साथ देना शुरू कर दिया है और चालीस परसेंट का नियम भी खत्म होना चाहिए या नहीं, इसी को लेकर भी एक अपडेट है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, आपके लिए निर्मल गहलोत की तरफ से ट्वीट आया है जिसमें लिखा गया है कि आगे कभी ऐसी समस्या न हो, इसके लिए मैंने एक जनहित याचिका भी लगाई रखी है जिसकी सुनवाई गर्मी की छुट्टी के बाद न्यायालय खुलने पर होगी। क्योंकि आप सभी को पता है आपके अभी गर्मियों की छुट्टियां चल रही है और जैसे ही आपकी छुट्टियां ख़त्म होगी उसके बाद इसकी समस्या का निवारण हो सकता है। computer anudeshak bharti परीक्षा में बेसिक का पेपर इतने उच्च स्तर पर देना, syllabus के अनुसार नहीं देना, यूनिट वाइज अंक बार का सही अनुपात नहीं होना, ये बहुत ही गंभीर बात है। आयोग को इस पर तुरंत संज्ञान लेनी चाहिए। साथियों, बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी भी है जो बहुत ही बड़ी बड़ी कोचिंगों में जाकर उन्होंने भी मेहनत करके कोचिंग वालों ने भी पढ़ाया था, लेकिन उनमें से बहुत ही कम क्वेश्चन आए, जिस वजह से कोचिंग वालों को भी हताशा है और साथ ही सबसे बड़ी हताशा उन अभ्यर्थियों को है जिन्होंने इतनी मेहनत के बावजूद उनके नंबर नहीं बन रहे, क्योंकि ये चालीस परसेंट के नियम के साथ साथ उनका पेपर भी काफ़ी लेवल का था। तो साथियों, इसके लिए हम बस एक ही काम कर सकते हैं, हम लोग सभी एक साथ आवाज़ अगर उठाते हैं तभी हमारी आवाज़ सरकार तक पहुंचेगी और अगर हमारी आवाज़ पहुंचती है तो वो ज़रूर उसके लेकर कुछ फैसला करेगी। इसके लिए साथियों, आप लोग किसी भी माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, अन्य किसी भी अन्य माध्यम से आप लोग ट्रेड करवाइए। आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट कीजिए, क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करोगे तभी आपकी आवाज़ सरकार तक पहुंचेगी। और अगर हम सभी एक साथ मिलकर सरकार की तरफ आवाज़ उठाए और कहे कि चालीस परसेंट का नियम या तो ख़त्म हो या हमारा एग्ज़ाम दोबारा हो या फिर हमें बोनस अंकों का फ़ायदा देखने को मिले, ताकि हमारा चालीस परसेंट का जो नियम है वो भी बना रहे और हमें भी अपने अंक मिल जाए। साथियों, कुछ कोचिंग के अलावा बहुत सारी राजस्थान की सभी अगर कोचिंग एक साथ आवाज़ उठाए और साथ ही हम भी अगर आवाज़ उठाए तो ये बात बन सकती है। यदि आप भी हमारी इस मुहिम में शामिल होना चाहते हैं तो एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हम भी आपके साथ हैं। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सभी अभ्यर्थियों तक और अपने दोस्तों को पहुंचाइए, क्योंकि ये अगर वीडियो सभी तक पहुंच गई तो इन सभी को एक साथ पता चल जाएगा। फिर आपके अन्य साथी भी आपके ट्विटर या फिर टेलीग्राम के माध्यम से ये ट्रेड करवाएंगे। क्योंकि साथियों, ये जो आपकी कंप्यूटर भर्ती का एग्ज़ाम हुआ था ये आपके राजस्थान में पहली बार हुआ था और ये भी बहुत गंभीर बात है कि आपके साथ जो पहला ही एग्ज़ाम हुआ था वो इस तरीके से हो रहा है। इसी बात को लेकर आपके अन्य भी बहुत सारे ट्वीट आ रहे हैं जिसमें आप लोग देख सकते हैं। लेकिन क्या आठ हज़ार बच्चे भी इस लेवल को पार न कर पाना क्या बोर्ड की गलती नहीं? आप सिर्फ ये बता दीजिए, पेपर फर्स्ट बेसिक का रीजनिंग और गणित के पचास प्रश्न उचित था, क्या समय मैनेज होता है? इसी ट्वीट को लेकर बहुत सारे अभ्यर्थी यही ट्वीट कर रहे हैं, क्योंकि अगर आपके टाइम ही अगर आपको कम दे दिया जाए और आपको पचास प्रश्न गणित और रीजनिंग के दे दिए जाए तो कोई भी अभ्यर्थी, बहुत ही कम अभ्यर्थी वो प्रश्नों को अटेंड कर पाएगा और यदि अटेंड भी कर लिए तो उनके चालीस परसेंट अंक भी लाना बहुत ही मुश्किल बड़ी बात होगी, क्योंकि आप सभी को पता है जब आप एग्जाम दे रहे होते हैं तो आपके मन में यही क्वेश्चन होता है कि हमें एक तो चालीस परसेंट भी अधिक लाना है और हमें गलत भी क्वेश्चन नहीं करना है। तो इन्हीं दोनों बातों का हमें ध्यान रखते हुए हमें क्वेश्चन करने पड़ते हैं। इस वजह से अभ्यर्थी ज़्यादा प्रश्न कर लेते हैं और इस वजह से उनके कम नंबर भी आ जाते हैं। आपके Computer भर्ती में चालीस परसेंट नियम को हटाया जाए पेपर के हार्ड लेवल को देखते हुए और भर्ती को कोर्ट में जाने से बचाए ताकि स्टूडेंट का समय पैसा बर्बाद ना हो। क्योंकि अभ्यर्थियों आप सभी को पता है एक बार अगर भर्ती कोई कोर्ट में चली जाती है तो वो कितनी लंबी जाती है आप सभी को पता है अच्छे से, क्योंकि आपके पटवार भर्ती को ही देख लीजिए और आपके वीडियो भर्ती को भी देख लीजिए। और इसमें इस स्टूडेंट की भी मांग चल रही है कि या तो सेकंड पेपर में चालीस परसेंट मार्क जो है कम किया जाए और सा और दूसरा आपका पॉइंट है गलत क्वेश्चन के आपके बोनस मिले। तीसरा पॉइंट है पेपर दोबारा हो। चौथा पॉइंट है जिन ऐप से वो क्वेश्चन आया है तो वो किस तरीके से आया है इसकी जांच अच्छे से हो, क्योंकि आप सभी को पता है चाहे कोई भी भर्ती क्यों ना हो, हर भर्ती में आपके युवाओं के साथ ही धोखा होता है। साथियों बहुत सारी ऐसी कोचिंगें भी थी जिन्होंने अच्छे से अपने के कोर्स कराया था और बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी थे जो जयपुर बड़े बड़े शहरों में जाकर लाखों रुपए देकर और हॉस्टल में या फिर अन्य जगहों पर रहकर रूम के किराए पर रहकर वो पढ़ाई कर रहे थे और वास्तव में उन अभ्यर्थियों ने भी बहुत ही मेहनत की थी, लेकिन जब उनका पेपर आया तो वो किस लेवल का आया वो आप लोग अच्छे से जानते हैं। सचिवालय में मुख्य सचिव उषा शर्मा जी से मुलाकात की, Computer anudeshak भर्ती के बारे में बताया। मैडम ने वायरल ऐप की जांच करवाने के लिए कहा। सीटें खाली जाने पर चालीस परसेंट न्यूनतम मार्क्स की योग्यता को कम करने के लिए कहा। मेरा प्रयास सीट खाली नहीं जाए, सभी को न्याय मिले। यदि आपके जो सेकंड पेपर में चालीस परसेंट का नियम लागू रहता है तो बहुत सारे अभ्यर्थी पहले ही बाहर हो जाएंगे और यदि आपके जो दूसरा पेपर है उसमें चालीस परसेंट को कम कर दिया जाए तो भी अभ्यर्थी अच्छे से पास हो जाएंगे और आपकी सीटें भी भर जाएगी। इसी बात को लेकर आपके लिए मांग की जा रही है। साथ ही आपके लिए एक न्यूज है जिसमें लिखा गया है कि बेसिक और सीनियर Computer anudeshak का पेपर बिना पैटर्न के बनाना बोर्ड की कम, कमियों को दर्शाता है। सीनियर का पेपर बहुत ज़्यादा सरल था और बेसिक का पेपर इतना कठिन ये दर्शाता है कि उन्हें सीट भरने का मन ही नहीं है। सरकार चालीस परसेंट न्यूनतम अंक को संज्ञा में ले और इसमें छूट प्रदान करे। इसी बात को लेकर आपके लिए बहुत सारे ट्वीट किए जा रहे हैं। तो साथियों हमारा इतना सब कुछ बताने का एक ही मकसद है कि आप सभी अपनी आवाज़ उठाइए, क्योंकि आपकी आवाज़ ही सबसे बड़ी है और यदि एक साथ आप लोग मिलकर आवाज़ उठाते हैं तो आप सरकार तक ज़रूर पहुंचेगी। तो साथियों इन सब बातों में अगर हम पूरी तरह से बात करें तो आपके तीन स्थितियां बन रही है। पहली तो यह है कि आपके चालीस परसेंट का नियम है ये पूरी तरह से ख़त्म कर दिया जाए, या फिर आपके जो हार्ड लेवल के सभी क्वेश्चन आए थे उन सभी का बोनस अंक यदि आपको दे दिया जाए तो चालीस परसेंट का नियम हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपके चालीस परसेंट नंबर बन जाएंगे। और तीसरा पॉइंट ये भी अभ्यर्थियों की मांग है जिसमें कहा जा रहा है कि ये पेपर ही दोबारा करवाया जाना चाहिए। तो साथियों आप लोगों को तीनों में से कौन सी ज़्यादा अच्छी बात लग रही है आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों तक पहुंचाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।
जो भी साथी हमारी इस न्याय की बात को लेकर हमारे साथ है वो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए थे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।